तो दोस्तों सबसे पहला मेसिज मैंने उसको किया Excuse me, मुझे लगता है मैंने आपको कहीं देखा है तो सबसे पहले ही मैंने उसको question कर दिया इसलिए वो answer देना पर मजबूर हो गई तो बोलती है, अच्छा, मैं आपको नहीं जानती आप कौन? तो मैंने बोला, याद नहीं आ रहा, कहां देखा है तुम्हें? तो बोलती है, बताओ तो मैंने बोला, ओ हाँ, याद आया, मेरे dreams में तो हसके बोलती है, अच्छा जी तो मैंने बोला, हाँ जी, सुनो आपकी जो last post है न, उसकी वज़ा से पुलिस आपको ढूंड रही है तो बोलती है, वाट? क्या-क्या बोले जा रहे हो तुम? पुलिस मुझे क्यों ढूंड रही है? तो मैंने बोला, क्यूंकि आपकी last week ने मेरा दिल चुरा लिया है और दिल चुराना crime होता है तो इसलिए पुलिस आपको ढूंड रही है तो बोलती है, ओ, हसके तो मैंने बोला, but don't worry मैं आपको बचा लूँगा तो मैंने बोलती है, no thanks मैं खुद देख लूँगी तो मैंने बोला, किसको? तो बोलती है, पुलिस को तो मैंने बोला, क्योंकि आप हमें अच्छे लगने लगे तो बोलती है, बस करो कितनी flirting करोगे तो मैंने बोला, मैं flirting नहीं कर रहा, और वैसे भी आप जैसी लड़की से कोई flirting नहीं कर सकता, तो बोलती है क्यों? क्योंकि तुम्हारे जिसी लड़की महबत करने के लिए बनी होती है तो बोलती है अच्छा जी हसके तो बोलती है बहुत लाइन मार रहे हो तुम तो मैंने बोला लाइन नहीं मार रहा मैं तो सिर्फ बता रहा हूँ कि तुम कितनी खुबसूरत हो और क्यूट हो तो मैंने बोलती है ओ, बहुत बटर लगा रहे हो, तो मैंने बोला हसके, नहीं यार मैं तो सिर्फ इतना बोल रहा था, मुझे तुम बहुत अच्छे लगती हो, तो मैंने बोलती है अच्छा, तो मैं क्या करूँ, तो मैंने बोला कुछ नहीं, बस मुझे तो दो बात करनी थ तो चार्ज लएगा गए इसका, तो बोलती है, हाँ, दस रुपे पर मैसेज, तो मैंने बोला हाँ, स्के ही के, मैं देने के लिए तयार हो, तो बोलती है, लाँ दो फिर, एक हजार रुपे हो गए तुमारे, तो मैंने बोला, ही के, पेटेम नंबर दो अपना, तो बोलती है, ओ, यह अच्छा तरीक है, नंबर लेने का, आप समझी में, जाओ, मुझे नहीं लेने पेसे वैसे, तुम पर छोड़ दिये, तो मैंने बोला, हसके, नहीं ले लो, मैं तो देने के लिए तयार हूं, तो बोलती है, मुझे नहीं चाहिए, तो मैंने बोला, ओके as your wish फिर मैंने बोला सुनो क्या मैं आपको आपको इंस्टा पर follow कर सकता हूँ यहापे एक और pick up line मार दी मैंने उसको तो बोलती है क्यों करना क्या है तो मैंने बोला क्योंकि मेरे पापा ने बोला है अपने dreams को follow करो और मैं dreams तुम हो तो बोलती है कितनी flirting करते हो कहां से सीख कर आये हो तो मैंने बोला Harvard University से PhD किया हुआ है flirting करने का तो बोलती है ओहो तब भी expert हो रहे हो तुम कितनी लड़किया पटा चुके मैंने बोला कितनी भी नहीं अभी तक तो single हो बट हो सकता है जिससे बात कर रहा हूँ वो बट जाए मुझसे तो बोलती है ये गलत फहमी दिमाग से निकाल दो कुछ नहीं होने वाला मैंने बोला अच्छा जी ठीक है जी वैसे भी लड़कियां आज कल smart लड़कों पर मरती है तो बोलती है नहीं तो ऐसा तो नहीं है तो मैंने बोला ऐसा ही है तो बोलती है बट मैं ऐसी नहीं हूँ मैं तो लड़के का दिल देखती हूँ और वो respect करता हो behavior अच्छा हो ये सब तो मैंने बोला वाउ ऐसी भी लड़किया है दुनिया में तो बोलती है तो मैंने बोलती है अच्छा हंजी मैंने बोला इस बात पर एक फ्रेटिंग ली लाइन याद आ गई तो मैंने बोला सुनो तुम ताज महल कभी मत जाना प्लीज तो बोलती है वो क्यों कि मैं नहीं चाहता लोग ताज महल को छोड़के तुमें देखें तो बोलती है ओ सो मैंने बोला थैंक्स तो बोलती है ऐसे तो तुम मुझे सच में पटा लोगे तो मैंने बोला हसके अच्छा जी इसका मतलब इंप्रेस होती जा रही हो तुम तो बोलती है हाँ थोड़ा थोड़ा तो मैंने बोला अच्छा जी तो बोलती है चलो मैं बाद में बात करती अभी तो इस्टार्ट डी हुआ था तो बोलती है थोड़ी देर में करती हूँ बाई दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कर देना और अभी तक आपने मेरे चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर देना जिससे मेरी आने वाली वीडियो के आपको नोटिफिशन मिलती रहेगी तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स वीडियो में